मेरे लिए लोगों का जो प्रेम है वो मेरे लिए बहुत कुछ है, तो इसलिए बमोरी में मेरे लिए चुनौती जैसा कुछ नहीं है। लोगों के लिए कुछ कर पाना, ये सब मन में इच्छा रही है, तो एक ये रास्ता है जिससे जनसेवा हो सकती है। कि जो बमोरी का विकास रुका हुआ है वो दोबारा वैसे ही विकास बमोरी गति पकड़ेगा। में सिर्फ विकास की और ईमानदारी से जनता की सेवा करने की है। तो बमोरी विधानसभा में नो डाउट आदिवासी समाज का वोट बैंक बहुत ज़्यादा है। पीरियड बता रहे हैं कि जिसमें बाईस हज़ार पाँच सौ करोड़ का विकास हुआ है, उसमें ना तो कोई बड़ा तालाब बना।
नमस्कार, NBharat के साथ मैं हूं टीएन मनीष। इस समय NBharat की चुनाव यात्रा लगातार मध्य प्रदेश की सड़कों पर है और हम बमोरी विधानसभा इलाके का दौरा कर चुके हैं। हमारे साथ कांग्रेस के प्रत्याशी rishi agarwal हैं, जो कि पेशे से इंजीनियर हैं और राजनीति आपको विरासत में मिली है। ऋषि जी, किस तरह की चुनौती है, क्योंकि चुनाव और चुनौती ये क्या देख रहे हैं आप, चुनौतियां कितनी हैं?
जी देखिए, बमोरी की जहाँ तक बात करें तो बमोरी में अगर बोलें कि कांग्रेस के लिए या मेरे लिए चुनौती जैसा कुछ नहीं है, क्योंकि जो पिछले दस साल में बमोरी में विकास नहीं हुआ, बमोरी में भ्रष्टाचार का बोलबाला है, बमोरी में एक जो मेरे लिए लोगों का जो प्रेम है वो मेरे लिए बहुत कुछ है, तो इसलिए बमोरी में मेरे लिए चुनौती जैसा कुछ नहीं है।
अच्छा, एक बात और है कि दावा हो रहा है कि बाईस हजार करोड़ के काम हुए हैं, सड़क पर किस तरह का नज़ारा है?
मेरे ख्याल से अभी आपने यही बोला था कि आप खुद बमोरी को विज़िट करके आए हैं, तो जब आप बमोरी में देखेंगे तो बाईस हज़ार करोड़ का अगर विकास हुआ होता तो मेरे समझ में है कि बमोरी को हम इंदौर और भोपाल जैसे शहरों में बदल देते। आज बमोरी में पिछले दस सालों में या जो ये पीरियड बता रहे हैं कि जिसमें बाईस हज़ार पाँच सौ करोड़ का विकास हुआ है, उसमें ना तो कोई बड़ा तालाब बना, ना तो कोई विद्युत के लिए कोई परियोजना आई, ना कोई ऐसी बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज़ आई। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये सिर्फ कागज़ी हैं, और कागज़ी भी नहीं कहूँगा, ये तो सिर्फ एक घोषणाएं हैं। घोषणाएं भी अगर ना कहें तो ये तो मतलब एक बहुत बड़ा झूठ है जो जनता के सामने परोसा जा रहा है।
इंजीनियर से राजनीति का रास्ता और विधायक बनने का एक ललक, क्योंकि देख रहे हैं कि राजनीति में इस समय जितने भी लोग आ रहे हैं उनका दिखता कुछ है, होता कुछ है, तो इस पूरे प्रदूषित माहौल में कैसे अलग करेंगे अपने?
देखिए, जिस माहौल को आप प्रदूषित कहते हैं, मतलब माहौल तो खुद के हिसाब से बनता है। अगर आप किसी गलत रास्ते पे चलते हैं तो उसका निर्णय आपको खुद को स्वयं करना होता है।
तो मतलब हमारी जो मानसिकता है उसमें सिर्फ विकास की और ईमानदारी से जनता की सेवा करने की है। तो इसलिए वो रास्ता हमें प्रदूषित नहीं दिखता, हमें तो वो रास्ता सिर्फ जनता की सेवा का और बमोरी के विकास का दिखता है।
2013 में पिताजी ने लड़ा चुनाव,
जी।
जनता का आशीर्वाद नहीं मिल पाया, लगभग 10 साल का पूरा एक वैक्यूम। तो क्या rishi agarwal ने 10 साल पहले ही तय कर लिया था कि मुझे पापा की राह पे आगे चलना है?
मैं अगर आपको सही बताऊं तो ऐसा नहीं है कि वो 10 साल का वैक्यूम है। वैक्यूम उसे कहते हैं कि 10 साल पूरे क्षेत्र के अगर मैं संपर्क में नहीं रहता या मैं, हाँ,
तो वही मैं जानना चाह रहा हूँ कि पिताजी के इस पूरे, अ, अ, उसके बाद आपने अपने आप में कब ये निर्णय लिया कि मुझे अब राजनीति में सक्रिय होना?
अगर मैं बताऊं कि राजनीति में मुझे सक्रिय होना है या चुनाव लड़ना है, ऐसा बहुत कुछ मैंने सोचा नहीं था। लेकिन जब अभी कांग्रेस पार्टी के सर्वे चल रहे थे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के लिए मैं काम कर रहा था, चुनाव आ रहे थे तो जनता के बीच में मेरा जाना, बमोरी के बीच में मेरा जाना बार-बार हो रहा था। तो जब कांग्रेस पार्टी का सर्वे चल रहा था तो बमोरी की जनता ने, बमोरी के जो सभी लोग हैं उन्होंने सर्वे में मेरा नाम पहुंचाया और सभी लोगों ने बराबर रूप से, जब मैं जाता था शादी में जाता था या कुछ रामायण भागवत जी के भंडारों में जाता था, सामाजिक समारोह में जब भी जाता था तो लोगों ने मेरे से ये चीज़ कहना चालू करी कि आपको आगे आना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, और उन्हीं ने मेरा नाम पहुंचाया और हाँ, उन्होंने हौसला बढ़ाया और उससे कांग्रेस पार्टी ने मेरे पे विश्वास जताया।
हम्म। हाँ, सामाजिक समारोहों में कि भैया आप लड़ो, हौसला बढ़ाया।
तो बस ये है कि अब चुनाव भी बमोरी की जनता लड़ेगी और चुनाव भी बमोरी की जनता जीतेगी।
अच्छा, दूसरी बात यह है कि यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि सहरिया, पटलिया, लोधा और फिर अदर कास्ट, राजपूत वगैरह कम है, और जातीय आधार पर कहीं ना कहीं ना चाहते हुए भी हिंदुस्तानी लोकतंत्र में बात आ ही जाती है। तो सहरिया को लेकर कुपोषण है, उनकी दूसरी दिक्कतें हैं, उनके नल जल की बात है, उनके जल जंगल और <clears throat> ज़मीन का मामला है, जैसे झाबुआ से लोग आए यहाँ पर बसे, तो किस तरह से आपका एक रोड मैप है?
देखिए, जहाँ तक अगर इसकी बात करें तो बमोरी विधानसभा में नो डाउट आदिवासी समाज का वोट बैंक बहुत ज़्यादा है। और अगर अपन सहरिया समाज की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो गरीब समाज है वो सहरिया समाज है पूरी बमोरी विधानसभा में। तो अगर अपन बात करें कि आपने जैसे, मुझे नहीं मालूम कि लोधा समाज का क्या किस वे में बोला, समाज बहुत है, धाकड़ समाज है, लोधा समाज है, यादव समाज है, तो
हम्म, हम्म। हाँ, वो मिक्स में आते हैं, लेकिन मुख्य जो मैंने आपको बताया दो या तीन जो प्रमुख है जिनका बाहुल्य है और वो मुख्य धारा से दूर हैं,
हाँ, बाहुल मुख्य धारा से दूर है। यही आपने जो बोला कि हाँ मुख्य धारा से दूर है, अभी वो लोग सरकार से अपने आप को सब लोग ठगा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि जो उनकी स्थिति जैसी थी वैसी है, सरकारी योजना को उनका, उन लोगों को लाभ नहीं मिला, तो अभी वो लोग सरकार को ठगा महसूस कर रहे हैं।
सबसे बड़ी बात।
निश्चित रूप से वो कांग्रेस के साथ रहेंगे।
विधायक बनने का ही रास्ता क्यों?
विधायक बनने का रास्ता क्यों वाली बात नहीं है कि शुरू से एक स्वभाव रहा है कि सभी लोगों के साथ बहुत अच्छे, हाँ, मतलब सभी लोगों के साथ अच्छे संबंध रहना, एक सोशल लाइफ को, मतलब सोशल लाइफ में रहना, लोगों के लिए कुछ कर पाना, ये सब मन में इच्छा रही है, तो एक ये रास्ता है जिससे जनसेवा हो सकती है।
बचपन से मिला है ये माहौल लाइफ को आगे बढ़ सकते।
हाँ बिल्कुल।
अच्छा, बात यह है कि बमोरी में आपको लोग विधायक के तौर पर क्यों चुने? पांच बिंदु,
बमोरी में आपने पूछा कि लोग मेरे को विधायक के रूप में क्यों चुने।
सिर्फ पांच मुख्य बिंदु।
सबसे बड़ा मुख्य बिंदु यह है कि उन्होंने बमोरी में सभी लोगों ने मेरे पिता का कार्यकाल देखा।
जी
उस कार्यकाल में हम लोगों ने बमोरी का, मतलब सभी लोगों ने मिलके बमोरी का उस जो 10 साल थे 2003 से 2013 के बीच में,
बिल्कुल भाई साहब, कई मंत्रालयों में राज्य मंत्री के स्तर पर भी रहे, अच्छा भरोसा भी दिखाया गया उन पर।
हाँ, तो उस पीरियड में बमोरी का बहुत तेज़ी से विकास हुआ था।
हम्म,
तो एक तो सबसे बड़ा कारण यह है कि वो सबसे बड़ी ताकत है कि जिससे आज लोग पसंद करते हैं, उनको लगता है कि जो बमोरी का विकास रुका हुआ है वो दोबारा वैसे ही विकास बमोरी गति पकड़ेगा।
हम्म,
और जो अभी बमोरी में भ्रष्टाचार व्याप्त है, जो हमारे यहाँ बमोरी में क्या पूरे मध्य प्रदेश में भ्रष्टाचार है, लेकिन अभी तो बमोरी की बात करें तो बमोरी में पंचायतों में काम नहीं हो पा रहा। पंचायतों में जब हम लोग जाते हैं तो सभी लोग बताते हैं कि 30% कमीशन वाली बात चलती है।
हम्म।
तो एक तो भ्रष्टाचार मुक्त बमोरी बनाना है, बमोरी को विकास करना है, बमोरी में जो लोगों को मान सम्मान नहीं मिला उसकी सबकी चिंता करना है।
सहरिया बच्चों में कुपोषण,
बिल्कुल शहरिया बच्चों में कुपोषण की जो बात करते हैं, अकेले शहरिया नहीं, कई आदिवासी समाज हैं, कई उसमें कम्युनिटी ट्राइबल बेल्ट में है, तो उसके लिए मिलकर काम करेंगे कि जो सरकारी योजना है उनका सब लोगों को लाभ मिल सके, उनकी सबकी चिंता हो सके, अकेले कुपोषण की नहीं, जो बच्चों की शिक्षा की चिंता हो सके, स्वास्थ्य की चिंता हो सके, ये सब काम है जो हमें मिलके करना है।
हम्म, इलाकों जी हाँ, मतलब मेरा कहना है ट्राइबल बेल्ट की बात कर रहा हूँ। चलिए, तो ये थे हमारे साथ इंजीनियर rishi agarwal, जिन्होंने इस समय कांग्रेस के साथ में अपने आप को पूरी तरह से झोंक दिया है जनता के बीच, और इनका आत्मविश्वास है क्योंकि युवा हैं, ऊर्जा से भरपूर हैं और राजनीति इन्होंने कहीं ना कहीं विरासत में ली है, बचपन से वो माहौल देखा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि पाँच वर्ष में एक बार होने वाले चुनाव में आमतौर पर जब एक प्रत्याशी किसी भी मतदाता के दरवाजे पर जाता है तो उसका जो भाव होता है वो अलग होता है और जीतने के बाद अलग हो जाता है। तो ये देखना होगा कि विरासत के साथ मिली इस राजनीति में जिस तरह का माहौल आज व्याप्त है उसमें युवाओं की ज़रूरत है। अगर ये आगे आते हैं तो किस तरह से जनता के साथ अपने रिश्तों को निभाएंगे। कैमरा पर्सन संजय पांडे के साथ T N Manish, N Bharat, Bamori.